तो ये लोग हमारे एजंट बनेंगे कैसे बनेंगे सिंपल सी बात है चार-पांच करोड रुपए का बजट है एक मॉलवी को बोला कि भाई देखो तुमारी तनका की इनको यह पांच-देशार रुपए मिलते हैं जादा पैसे मिलते नहीं है उनसे बलना देखो मॉलवी सब SUV आपको देंगे एपल का मॉबाइल फोन आपके पास होगा मकान आपको देंगे ठीक है सोशल मीडिया टीम आपकी बैठेगी दुबई में राइट और हर महने आपको दो लाक रुपए फिक्स आपके दुबई से आते रहेंगे आपके पास या मॉरेशस से केमन आइलेंड से कहीं से दो दो लाक रुपए हर महीने आपके पास तंखा आपकी आती रहेगी और आपकी हर चीज़ का आपके परिवार का खांदान का सब कुछ वी विल टेक कियर आफ एवरीधिंग आप बरेलवी हैं आपका काम है हर हफ़ते एक वीडियो निकालना जिसमें आप देव देव बंदियों को गाली देंगे देव बंदियों को गाली कैसे इस तरीके से कि आप बोलेंगे वो गहर इसलामी हैं आपका यही काम है ऐसे आप 15-20 मौल वी एक साथ आप बरेलवी खटा करिए पाकिस्तान के अलग अलग जगए इन फरक पाकिस्तान की मैं तो कह रहा एक सोशल मीडिया की टीम जो अच्छी तरीके साइड़ करे और रिलिजिस टेक्ट्स का हवाला देते हुए क्योंकि यही पाकिस्तानी करते आए हैं जबकि कुरान शरीफ यह नहीं कहता कि शिया कौन है सुननी कौन है यह नहीं कहता कि बरेलवी कौन है देवबंधी कौन है एहल अधीस कौन है सेविनर कौन है ट्विलवर कौन है यह कुछ नहीं कहता है वो तो कहता है कि तो मौमिन हो लेकिन उसमें गंद किसने डाली मौलवियों नहीं डाली ना गंद उसमें हाम मौलवियों नहीं डाली मौलवियों नहीं गंद डाली पाकिस्तानी मौलवियों न आपने ये बोला था कि एहमदी जो हैं वो नॉन मुसलिम हैं और हैंस वो वाजबुल कतल हैं आपने कुरान की कोई आयात तो कोट करी होगी तो आपको किसी ना किसी हदीस में कुरान चरीफ के किसी ना किसी आयात में आपको यानी बरेलवियों को देवबंदी के खिलाफ वोचियल मीडिया टीम हो और देवबंदी मौलियों को ये बोलिए कि भाया आप एक काम करिए आप बरेलवियों को उल्टा सीधा बोलिए कि कुरान की रोशनी में ये हदीस की रोशनी में ये गाफिर है ये वाजब उलकतल है छे मेहने के अंदर पाकिस्तान में अर्थकुए भी बहुत है पाकिस्तान में जहलत बहुत है क्योंकि जब लोग जाहिल होते हैं जब उनके पास नॉलिज नहीं है वहाँ पे साइंस अब उस लेवल की नहीं पढ़ाई जाती एक जमाने में जबकि उनके पास नोबल प्राइज विनर है साइंटिस्ट उसको तो खेर उनको एक बार नहीं मिले वो जनल कमर जावेद बाजवा को एक बार नहीं मिले लेकिन एक प्लेन भेजा और बोला कि जितने भी मौलवी आजरात हैं सब पहुंच जाईगी साइड और ताहर अश्रवी साहब और शाम का वाक्त तो रहा है रिकॉर्डिंग चल रही तो ताह अतरप्रदेश से मौलाना साब वाँ पर चीर्स कर रहा हूंगे ताहर अश्रीफी में बताता चलूं अपने दोस्तों को कि इस वेरी वेरी फॉंड ओस ड्रिंक और कई बार टीवी डिबेट्स में बिल्कुल मौलाना साब पर को तुल हो कर आते हैं एक दम को टाइड जिसक बंढ बोकर आते हैं इक दम तो इनको लेकर गए तो यह उन्होंने जो सुनीज हैं उनको अट्रैक करा जो शिया मौलवी हैं उनको एरान लेकर जाता है ना इरान लेकर जाता है इरान फैसलिटरेट करता है आप आईए मिलिये वहाँ पर तो आप ये देखिए कि अल्ड़ी एक फ्रेमवर्क है ये फ्रेमवर्क किसी यहुदी ने नहीं बनाया ये हिंदू ने नहीं बनाया, किसी हिसाई नहीं बनाया ये फ्रेमवर्क कुरान शरीफ में भी नहीं है ये मॉल्वियों ने एक दूसरे की गर्दन काट ने ये आपको एक मौलवियों ने एक मैप बना के दे दिया कि साथ इस तरीके से आप हमारे मुलक को कमजोर कर सकते हैं या नहीं पाकिस्तान को कमजोर कर सकते हैं आपके सामने बड़ा लड़ू आप काम ली रहे आपको यही काम कर दो